नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं आयोग क्या कुछ निर्णय लेने जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर, क्योंकि आप सब इन्हीं को लेकर पूछ रहे थे कि जो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से निर्णय आने वाले हैं, आयोग के आगे की जो रणनीति है, जो प्रक्रिया है, वो कब से शुरू किए जाएंगे, क्योंकि आप सब इंतज़ार कर रहे हैं कि हम लोगों की BTSC ANM में जल्द से जल्द काउंसलिंग करके जो बहाली की प्रक्रिया है वो पूरा किया जाए और जल्द से जल्द नियुक्ति करवाया जाए। तो उन्हीं सारी बातों को लेकर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो अपडेट आए हैं उन पर क्या कुछ प्रतिक्रियाएं हैं, वो सारी जानकारियाँ, वो ऑफिशियली नोटिस जो जारी किए गए हैं उन पर हम लोग चर्चा करेंगे और सारे कुछ डिटेल्स में जानने वाले हैं। तो वीडियो के लास्ट तक आपको सारी जानकारियाँ मिल जाएंगी। तो इसमें जैसे कि आज जो सुनवाई को लेकर अपडेट आए हैं, जैसे कि आज आप लोगों की केस की सुनवाई है, तो आप लोगों का आयोग भी इंतज़ार कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कुछ निर्णायक फैसला आए जिससे कि हम आगे की प्रक्रिया शुरू कर सके। तो आज आप लोगों को शाम तक इस केस का जो अपडेट है वो देखने को मिल जाएंगे। आज केस की सुनवाई है तो आप लोग बिल्कुल तैयार रहिएगा। इसका जो भी डिसीजन आएंगे, जो भी निर्णय आएंगे, वो सारी जानकारियाँ हम आपके साथ ज़रूर साझा करेंगे। तो निश्चित रूप से जैसे आप इस केस की डिटेल्स देख सकते हैं, कांति कुमारी वर्सेस अर्चना कुमारी है और इस केस की भी आज क्या होते हैं, या तो इसकी फाइनल डिसीजन आपको देखने को मिलेंगे। मर्ज तो नहीं भी कर सकते हैं, लेकिन फाइनल डिसीजन जो कुछ भी होंगे वो हम आपको ज़रूर बताएंगे। और आप लोगों की क्लासेस रेगुलरली चल रही है, आप लोग इस नंबर पर व्हाट्सअप करके कॉल करके क्लास में ज्वाइन हो जाइए, उसमें सारे इन्फॉर्मेशन मिलेंगे, सारी क्लासेज नोट्स सारा कुछ आपको टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। डेली बेसिस पर आपको नोट्स मिलते हैं, क्लास मिलते हैं और जो भी BTSC ANM, Bihar ANM कोई वैकेंसी आती है उसकी भी जानकारी आपको मिलते रहते हैं। तो ज़रूर इस नंबर पर कॉल करके व्हाट्सअप करके आप लोग क्लास में जुड़ जाइएगा। आगे की जो कुछ भी इन्फॉर्मेशन आएंगी वो सारी जानकारियाँ आप तक पहुँचते रहेंगे। तो इसके लिए आप लोगों को जैसे कि आ, इसमें जो केस की सुनवाई होने जा रही है उसका एडवोकेट का भी आप सारा डिटेल्स देख सकते हैं। और उसके बाद आप लोग इंतज़ार भी कर रहे थे कि फाइनली जो BTSC ANM की केस है उसमें हम लोगों को कुछ निर्णायक फैसला देखने को मिले। तो आप लोगों को निश्चित रूप से आज इसमें नया अपडेट, जो नई सूचनाएं हैं वो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से देखने को मिल सकते हैं। और जैसे ही सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ऑफिशियली नोटिस जारी किए जाएंगे वेबसाइट पर, वो हम सारी जानकारियाँ आप तक पहुंचा देंगे, सारे इन्फॉर्मेशन हम आपको बताएंगे। इसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, जिससे कि आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन बिल्कुल भी मिस ना हो। तो आज आप लोगों के लिए बहुत ही आ, कह सकते हैं कि इस केस को लेकर महत्वपूर्ण है कि इस केस में भी अगर कोई निर्णायक फैसला आ जाते हैं तो बाद में जाकर जो आ, एक केस और है बाईस सात सौ तीस वाला, उसमें मर्ज कर सकते हैं। क्या कुछ होते हैं कुछ देर में ही आपको पता चल जाएगा और उसकी जो निर्णायक फैसला होंगे वो।
जो सुप्रीम कोर्ट के रहेंगे वो आयोग के भी, आपकी जो आयोग है बीटीएससी उसको भी मान्य करना पड़ेगा, क्योंकि जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले आते हैं उसको मान्य करना पड़ता है। तो आगे की जो प्रक्रिया होंगे उसमें आप लोग बिल्कुल ही एक्टिव रहिए, कोई भी आपकी इन्फॉर्मेशन मिस ना हो, इसके लिए आप लोग ज़रूर सारे जो जानकारियाँ है वो जानते रहिएगा। वैसे हम आपको यदि जो भी कैंडिडेट ग्रुप में ऐड है उसको सारे इन्फॉर्मेशन मिलते रहते हैं। जो भी अभ्यर्थी अभी तक ग्रुप में ऐड नहीं हुए हैं वो सारे अभ्यर्थी कॉल करके व्हाट्सअप करके ग्रुप में ऐड हो सकते हैं। ठीक है, आगे के और भी इन्फॉर्मेशन आपको मिलते रहेंगे।